Hi, this is Manisha, welcome to my YouTube channel. जैसा कि आप सभी को पता है कि गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आई है जो कि SSC की तरफ से CHSL की वैकेंसी है। अभी हम लोग उसी के डिटेल्स को डिस्कस करने वाले हैं कि उसके इम्पोर्टेंट डेट्स क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, प्लस एज और qualification क्या चाहिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, इसमें आपका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है, एग्ज़ाम की फ़ीस क्या रहेगी, आपका सेंटर कहाँ पे रहेगा और आपको सैलरी क्या मिलने वाली है इस जॉब के लिए। चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं इसके बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानेंगे कि इसका इम्पॉर्टेंट डेट्स क्या है। तो जैसा आप सभी जानते होंगे कि 9 मई से इस फॉर्म को अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। तो बहुत सारे लोग तो ऐसे होंगे जो अप्लाई भी कर चुके होंगे और इसका जो लास्ट डेट रहने वाला है वो आपका 8 जून को रहेगा। तो कोशिश यही करें कि इस डेट के अंदर ही आप जल्दी से जल्दी फॉर्म को अप्लाई कर दें। देरी करने से बाद में फिर सर्वर इशू की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, इसलिए आप जितना जल्दी फॉर्म भर दोगे उतना अच्छा रहेगा। सेकेंडरी बात करेंगे हम एज लिमिट के बारे में। तो इस फॉर्म के लिए जो एज लिमिट रहने वाला है वो आपका 18 इयर्स टू 27 इयर्स का रहेगा और इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। SC, ST, OBC या फिर और भी बहुत सारे कैटेगरी को एज रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो एज पर गवर्नमेंट रूल्स आपको वो मिलने वाला है। और जैसा आप सभी जानते होंगे कि CHSL यानी कि combined higher secondary level exam होता है, ये आपका क्लर्कियल बेस्ड एग्ज़ाम होता है। इसमें आपको क्लर्क के पोस्ट पे जॉब दिया जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट के डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में आपको जॉब दिया जाता है, जिसमें आपका पोस्ट जो है लोअर डिवीज़न क्लर्क यानी LDC का रहता है, JSA का होता है, डेटा एंट्री ऑपरेटर का रहेगा। और इसमें जो आपको अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं जैसे कि CBI, intelligence bureau, ministry of external affairs, ministry of defence, बहुत सारे सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बॉडीज़ है उसके अंडर आपको क्लर्क के पोस्ट पे जॉब करने का मौका दिया जाता है। इन सभी पोस्ट के लिए जो आपकी qualification रहती है वो आपको 12th पास होना चाहिए इंडिया के किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल रहोगे, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अगर सैलरी की बात की जाए, इन हैंड सैलरी की, तो LDC और JSA के लिए आपका जो सैलरी होता है वो आपका 34,000 से स्टार्ट होता है और 76,000 तक रहने वाला है। वहीं अगर आप डेटा एंट्री ऑपरेटर की बात करते हो तो 40,000 से ये स्टार्ट होता है और आपका 80,000 तक रहता है।
और जैसा कि इस जॉब के लिए आपको ऑल ओवर इंडिया में आप एलिजिबल हो कि आप अप्लाई कर सकते हो, आपको ऑल ओवर इंडिया में जॉब करने का मौका दिया जाएगा। और अगर इस एग्ज़ाम की हम एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करते हैं तो ये 3 टीयर्स में लिया जाता है। टीयर 1 आपका ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है जो कि आपके 1 आवर का होता है। इसमें आपको 4 सेक्शंस रहेंगे, जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश, क्वांट और आपका रीजनिंग का रहने वाला है, जिसमें टोटल आपको 100 क्वेश्चंस रहेंगे। 1 आवर की आपकी एग्ज़ाम होगी। टीयर 2 भी आपका सेम ही ऑनलाइन टेस्ट ही रहने वाला है, बट इस बार का टीयर 2 आपको थोड़ा अलग मिलेगा। इसमें आपको टीयर 2 के दौरान ही आपका स्किल टेस्ट प्लस आपका टाइपिंग टेस्ट ले लिया जाएगा। और जब इसका स्टेज थर्ड होता है वो रहता है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। उसके बाद जो है आप लोगों को जॉब मिल जाता है। और अगर हम नंबर ऑफ़ सीट्स यानी टोटल नंबर ऑफ़ वैकेंसी की बात करें तो इस बार आपकी जो नंबर ऑफ़ वैकेंसी है वो 1600 रहने वाली है। तो आप लोग लास्ट डेट का वेट ना करते हुए फॉर्म को जल्द से जल्द भर दें। और अगर ज़्यादा डिटेल्स आप जानना चाहते हो इस जॉब, इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप SSC की official website ssc.nic.in पे जाके इसके बारे में डिटेल्स जान सकते हो। और आप सभी के लिए मैं एक न्यू वीडियो लेकर आने वाली हूँ जिसमें आपको बताया जाएगा कि how to apply the form of SSC CHSL। तब तक के लिए stay tuned, take care, bye bye.